है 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 फ्रेंड मैं असिस्टेंट लोको पालेट नंदलाल मौर आपकी यूट्यूब में स्वाबत करता हूं मैं आज आप लोगों को इस स्टेटिक से सम्मंदित कुछ क्यूस्टन है उसको साल्व करा हूं और यह दि मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक सियर सब्सक्राइब जरूर्ट करेंगा पहले कुश्टन की और करते हैं पहले क्या दिया दिया है यह है पहला क्या है माधि माधि के वारे में समझेगी माधि के वारे में क्या है माधि माधि के वारे में माधि संख्या का आवसत होता है इसकी गड़ना करना बहुत ही आसाथ है सभी संख्याओं को जोड़े फिर जितनी संख्या है उतने से विभाजित करते हैं वह उसका माधि हो जाएगा जैसे आपका दिया गया है क्या दिया गया है 13, 19, 13, 14, 16, 14, 13 और 20 इस तरह से इसको क्या करेंगे इस सभी संख्याओं को जोड़ेंगे जोड़ने के बाद जो संख्या आएगी उस संख्या को जोड़ेंगे तो आगया आपका कितना जोड़ लेते हैं कितना कितना होता है तेरा, उन्नीस, तेरा, चाओदा, सोला, चाओदा, तेरा, बीस, इन सभी को जोड़ देंगे, तो प्यों है, नो, तीन बारा, बारा, तीन पंद्रा, पंद्रा, चार, उन्नीस, उन्नीस, छे पचीश, पचीश, चार, उन्तिस, तीन बातिस, बातिस के दो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, आपका बैलू आगे कितना, दो सो बाइस बटे, अब जितनी संख्या है, उससे डिवाइड, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ से डिवाइड कर देंगे, तो आठ से डिवाइड करेंगी, आठ के माट, तो आज आएगा, पंदरा दस्वलो दो पांच, इस तरह से आपका यह आणसर हो जाएगा, तो इस तरह माध मिकालने का नियम यही है, कि सभी संख्याओं को जोड़ दे, और जोडने के बाद सभी संख्याओं को जोड़े, और उसके बाद में जितनी संख्या है, उससे डिवाइड कर दे, तो वो माना जाएगा, उसी को हम माधिवो कहते हैं, अगले चलते हैं, अगला क्या है, अगला दिया है माधिका, माधि जाता है अर्फा दी गई संख्याओं के संभों के सबसे मत्हें भागवाले संख्या को मादिका कहते हैं तो इस तरह से यह दिय गया है आर रोही का मतलब छोटे से जोटे से बड़े कि यह और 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 रोही का मतलब बड़े से चोटे की और लिखते हैं जैसे आपका दिया गया है 2, 5, 7, 9 और 12 दिया है इसको चाहे और और ही करम में EP तो किसी भी संख्या के रूप ना किसी तरा से लिख लेंगी इसको पहले सजा लेंगे तो सबसे छोटी संख्या लिखते हैं तो दो के बाद फिर आता है पांच पांच के बाद में आता है साथ साथ नौ और बार इस तरह से दिया गया है अब इसको माध निकालना है तो दो संख्या आपको इधर से और दो संख्या इधर से हटा दीजिए जो बीच का जो मान होगा वही आपका माधिका कहला तो यह आपका संख्या 7 दूसरा कैसे है दोसरा देखें कि कैसे निकालते हैं जैसे माह लीजिया है 5 7 इसमें क्या है साथ संख्या दी गई तोटल कितने ही पाच संख्या दी गई अगर यहां पर यह क्या है विशम संख्या है और नमबर में है तो आपको यह पता चल गया कि यहां पर सेवन आपका मादि का है अब यहां पर हमको दो समाल लीजी इस तरह से दिया गया हूँ 1578910 इस तरह से दिया गया है तो इसमें हमको पता नहीं चलेगा कौश साह네 तो क्या करेंगे दो इधर से निकाल देंगे राइट साइड दो लेफ्ट से और दो राइट साइड से हटा देंगे जो बीच वाली संख्या बज़ेगी पहले इसो क्रम में सजा लेंगे पहले ये क्या करेंगे क्रम में सजा लेंगे आपका और होगी क्रम में हो जाएगा अब उसमें से दो elft साइड से निकाल देजीए आब बचा हुआ कितना 7 और 8 साथ और आठ को जोड़ देंगे साथ और आठ को जोड़ देंगे तो आठ साथ पंद्रह हो जाएगा और दो से डिवाइट करेंगे दो से डिवाइट करेंगे तो साथ दस्वलों पांच आपका मान आएगा तो यह आपका हो जाएगा माधिका क्या हो जाएगा मादिका हो जाएगा यह हो जाएगा मादिका इस तरह से इसको निकालेंगी अब नेस्ट पे चलते हैं नेस्ट क्या है नेस्ट है बहुलक बहुलक के बारे में देखेंगे बहुलक क्या चीज़ होता है इसके बारे में देखते हैं पहुलक क्या है बहुलक सबसे अधिक बार आने वाली संख्या होती है अर्थात्वा संख्या जो सबसे अधिक बार आती है जैसे आपको दिया गया है क्या बहुलक क्या है जो सबसे अधिक बार आ जाए उसे बहुलक करते है बहुलक कहेंगे तो जैसे आपका दिया है चार दो चार तीन दो और दो दिया गया है अब इसमें बहुलक मलत जिसमें सबसे अधिक बार कौन आया है दो आया है इसमें क्या है दो आया है तो दो कितनी बार आया है तीन बार आया है सबसे ज्यादा दो तीन बार आया है तीन बार आया है तो बहुलक आपका क्या हो जाएगा दो हो जाएगा है इस तरह से हो जाएगा हैं फौन थोसे कि सबसे बड़ी संख्या में से सबसे चूटी संख्या को घटा धिया अब यहां पर क्या करेंगे सबसे बड़ी संख्या आपके कितना है 20 और सबसे छोटी संख्या क्या है 13 अब इसमें सबसे बड़ी संख्या में से सबसे छोटी संख्या को घटा दे तो जो मान आ जाएगा उसी को परिसर करते हैं तो क्या करेंगे 20 में से 13 घटा देंगे जो मान आ जाएगे वो आपका परिसर कहलाता है उसी को हम परिसर कहते हैं आप आगे देखेंगे प्रसरण प्रसरण क्या होता है वारियन्स इसके बारे में देखेंगे प्रसरण का आपका फार्मूला होता है प्रसरण बरावर प्रसरन बरावर होता है मानक बिचलन मानक बिचलन मानक बिचलन होता है इसका होल स्क्वार यह हम लिख सकते हैं क्या मानक बिचलन बरावर मानक बिचलन बरावर होता है अंडरोड प्रसरन यहां पर हम माड भी दे सकते हैं क्योंकि जब हुन कोई वर्ग निकालते हैं जैसे मालीदिया आप दिया गया है दो सो पचीस अब दो सो पचीस को अगर हम निकालेंगे तो इसमें अंडरूट में रिखेंगे दो सो पचीस वर्ग मूलन लिकालेंगे तो कितना आजाएगा है 15 लिखालें लिकालें 15 इंस हम cow abu अगर लगवा है तो यह समय दीजिए कि आपको प्लस ही लेना है आपको मायनष नहीं संक्या निखा डिए तुम स्थ लिए रहे हो प्लस पंद्रह पंद्रह और शोला इस तरह से अगर दिए रहे गा माइनष और प्लस यह नहीं दैगे कि यहां पर आपको सिर्प लेखेंगे पंद्रह तो इस 25 का वर्ग मूल निकाल लेंगी तो आपका आजाएगा 15 और अगर मानक विचलन दिया गया मानक विचलन दिया गया है तो प्रसरण अगर निकाला है मानक विचलन मालीजी 15 दिया है तो पंद्रा का वर्ग कर देंगे तो यह हो जाएगा आपका प्रसरण और यह आजाएगा 225 तो यह प्रशरण और आगया सम्द twist किसी अगर प्रशंन का अ दने निकालना है तो कि इस तरह से इसको निकाल लेंगे अगले क्या है मान कि और SHB अगले क्या है मान कि प्रशरण और मानने की दो नोब हो चुका है प्रसरण प्रसरण बरावर होता है मानक के बिचलण कर ओस्फिद्स कि क्या करेंगे अगर हमको प्रसरां निकालना है तो क्या करेंगे सीधे ढेडर माली आई जिए 266 दिया विजा गया था तो इसका मानक बिचलन कालते हैं Q swords को दो ii अंडर रोट में इगा तो ये उजएगा 15 क्या अब 15 जाएगा मानक कई अगर प्रश्रंड निकालना है तो तो call का वर्ण निकालेंगे तो इस तरह से आपका प्रश्रंड और मानक क संबंध हूगा आब भी चिलं गुडांग बिचरण गुडांग क्या होता है देखेंगी बिचरण गुडांग बिचरण गुडांग का फर्मुला होता है आपका बिचरण गुडांग बराबर होता है मानक विचलत मानक बिचलन बटे माध्य गुड़े सब तो अभी मानक बिचलन के बारे में भी जानगे और माध्य के बारे में भी जहां सभी संख्याओं को जोड़ लेंगे और जितनी संख्या उसे डिवाइट कर देंगे तो माध्य निकल जाएगा मानक बिचलन का है फार्मूला क्या होता है मानक बिचलन बड़ाबर अंडर रूप प्रसराण होता है तो प्रसराण संख्या दिया रहेगा तो उसको हम नि निकाला जाता हाधा अगणा कि इस तरह से सभी सभोर बचें आठ नमर का अठ नमर क्या है बहुलाग मादिका कैसे और जाती वाद में वाले मान मान आता है यह संख्याओं को जोड़क विछ ली यह वह जाता है मता हुश्य。 जितनी संख्या उससे डिवाइड कर दीजे तो मात निकलेगा अब बहुलक बराबर तीन गड़े माधिका मानस दो माध ही इस तरह से आप निकाल सकती है इस तरह से आप निकाल लेगा इस तरह से वीडियो समापत हुए वीडियो पसंद आ गया है तो लाइक जिया सब्सक्राइब धन्यवाद